तो देखिए जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है law of constant proportion. Okay, law of chemical combination का ही आपका दूसरा लॉ है। लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन जो है, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन आपका दो पार्ट्स में डिवाइड था, ठीक है। फर्स्ट हमने डिस्कस किया था law of law of conservation of mass, अब जो सेकंड डिस्कस करेंगे वो करेंगे law of constant proportion. Okay, तो ये हमारा जो सेकंड है वो क्या है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रपोर्शन। तो देखो जो लेवोइज लेवोइजर थे, ठीक है, आपके साइंटिस्ट थे अलॉन्ग विद अदर साइंटिस्ट, उन्होंने बहुत सारे साइंटिस्ट के साथ मिलकर के ये नोट किया that many compounds were composed of two और मोर एलिमेंट, ठीक है। हमने हमने ये डिस्कस किया था पिछले चैप्टर में कि जो एलिमेंट होते हैं ना, ठीक है, वो तो आपके क्या एक तरह के मैटर है जो कि बहुत सारे एटम से मिलकर बने हैं, लेकिन जो कंपाउंड्स होते हैं वो बहुत सारे एलिमेंट से मिलकर बनते हैं। And each such compounds had the same element in the same proportion, ठीक है। अभी जितने भी आपके कंपाउंड्स होते हैं उनका क्या होता है, जो एलिमेंट से मिलकर बने हैं तो इनका प्रोपोर्शन क्या होता है, सेम रहता है। फॉर एग्जांपल देखिए आपको यहाँ पे समझ आ जाएगा, बहुत ईजी सा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपके पास एच टू है, ठीक है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं आपके, टू हैं, और ऑक्सीजन का आपका जो मास होगा वो कितना होगा, सिक्सटीन होगा, ठीक है। जब आप इसका रेशो निकालेंगे टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, तो वन रेशो एट हो गया ना। तो बस आप अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपका आपको ये याद रखना है कि हाइड्रोजन आपका वन वन रेशो में है और ऑक्सीजन आपका नाइन रेशो में। तो क्या बोल रहा है आपको, in a compound such as water the ratio of the mass of hydrogen to the mass of oxygen, means hydrogen का जो मास है वो ऑक्सीजन के मास के साथ में कितना रेशो रखता है हमेशा, one ratio eight, whatever the source of water, चाहे वाटर का कोई भी सोर्स हो। Thus we can say that if nine gram of water is decompose, ठीक है, नौ ग्राम यदि वाटर को आप डिकम्पोज करेंगे ना तो आपको वन ग्राम तो क्या मिलेगा आपको, हाइड्रोजन मिलेगा, और एट ग्राम क्या मिलेगा आपको, ऑक्सीजन मिलेगा। ये चीज़ आपको यहाँ पे बता रहा है, ठीक है, वन ग्राम हाइड्रोजन और एट ग्राम। देखो हमेशा मास क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। नाइन पहले है तो बाद में भी क्या होगा, टूटने के बाद भी क्या होगा आपका, डिकम्पोज होने के बाद भी क्या रहेगा आपका, टोटल नाइन ही रहेगा, ठीक है। ऐसे ही आपका अमोनिया बताया हुआ है, अमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री होता है, ठीक है। एन कितना है आपका, फोर्टीन है, एच कितना है, थ्री है, तो फोर्टीन रेशो थ्री में रहेगा, और टोटल कितना हो गया आपका, सेवनटीन हो गया। तो सेवनटीन जब अमोनिया आपका डिकम्पोज होगा तो उसमें नाइट्रोजन आपको फोर्टीन मिलेगा और हाइड्रोजन कितना मिलेगा आपको, थ्री मिलेगा। क्लियर है सब बच्चों को? तो आई होप कि सभी को वीडियो जो है समझ में आ रही होंगी। किसी बच्चे को कोई डाउट आता है तो आप वीडियो को जो है अगेन देख लीजिए, ठीक है। आपको दो बार वीडियोस को इनको कंप्लीटली देखना है, थोड़ा सा आपको लग सकता है टेक्निकल चीज़ें हैं थोड़ी सी, तो आपको ये समझ नहीं होंगी, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है ये, this law was stated by Proust, ठीक है। ये जो लॉ था ना, कौन सा वाला लॉ पढ़ रहे हैं हम, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ठीक है। लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन जो है वो प्राउस्ट ने दिया था, ये साइंटिस्ट का नेम है। अब उन्होंने क्या बोला, अब आपको ये चीज़ याद रखनी है मेन, जैसे पिछले वाले हम पिछले वाले टॉपिक में हमने डेफिनेशन याद रखी थी, ऐसे ये वाले टॉपिक में हमको डेफिनेशन याद रखनी है। In a chemical substance, एक केमिकल सब्सटेंस में the elements are always present, जो भी एलिमेंट होते हैं वो किस वे में प्रेजेंट होते हैं, एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में, किसके मास के, ठीक है। उसका मास जो रहता है ना वो फिक्स रहता है, एक फिक्स प्रोपोर्शन में रहता है, ठीक है। एलिमेंट का जो जितना भी मास रहेगा वो एक फिक्स प्रोपोर्शन में रहेगा और वो मिलकर क्या बनाएंगे, आपका एक कंपाउंड बनाएंगे, ठीक है। अब देखो आगे क्या हुआ, ये जो एक्सप्लेनेशन थी ना इसको और अच्छे से डिफाइन करने के लिए, ठीक है, इसमें भी बहुत सारी जो है प्रॉब्लम्स थी। साइंटिस्ट ने जो है अपनी अप्रोप्रिएट एक्सप्लेनेशन दी थी उसके बाद, ठीक है। फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन को और अच्छे से प्रूव करने के लिए एक नए साइंटिस्ट आए थे, एक नए केमिस्ट आए थे, ब्रिटिश केमिस्ट जॉन डाल्टन, ठीक है, and provided the basic theory about the nature of matter, ठीक है। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि जो मैटर है ना उसके बारे में किसने बताया था, ठीक है, नेचर ऑफ मैटर के बारे में, या फिर हम क्या बोल सकते हैं डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी। तो एटॉमिक थ्योरी किन्होंने दी थी, जॉन डाल्टन ने, ठीक है। तो जॉन डाल्टन ने जो एटॉमिक थ्योरी दी थी ना उसमें भी उन्होंने यही बोला था कि जो आपका सबसे छोटा पार्टिकल है ना मैटर का, इंडिविजुअल पार्टिकल, उसी को हम क्या बोल देंगे, एटम बोल देंगे, ठीक है। सबसे छोटा पार्टिकल क्या बोलेंगे हम उसको, एटम बोल देंगे। तो देखो डाल्टन ने क्या बताया था, Dalton's atomic theory provided an explanation for the law of chemical conservation of law of conservation of mass and law of definite proportion, ठीक है। तो जैसे लेवोइजर और प्राउस्ट ने जो है आपका लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन के बारे में बताया था, सेम ऐसे ही डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी ने भी क्या थ्योरी ने भी क्या एक्सप्लेन किया, इन दोनों चीज़ों को एक्सप्लेन किया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जॉन डाल्टन के बारे में आपको बताया हुआ है, देखो क्या बताया हुआ है, John Dalton was born in a poor weaver family, ठीक है, इन 1766 इन इंग्लैंड। तो ये डाल्टन के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है, ये आपको जस्ट एक बार पढ़ने के लिए है, आपका इसमें से कहीं पे भी ऐसा कोई एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है। तो ये आपके जो है इंग्लैंड में जो है इनका बॉर्न हुआ था, ठीक है, बर्थ हुआ था इनका। He he began his career as a teacher, ठीक है, उन्होंने टीचर के टीचर के अपने मतलब कि करियर स्टार्ट किया टीचर बन के, ठीक है। और किस एज में, in the in the age twelve, ठीक है, ट्वेल्व जब वो बारह साल के थे। Seven year later he become a school principal, और सात साल के बाद वो क्या बन गए, प्रिंसिपल बन गए स्कूल के। In seventeen ninety three, seventeen ninety three में Dalton left for Manchester to teach mathematics, ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने मैथमेटिक्स पढ़ाना चालू करा, फिजिक्स और केमिस्ट्री भी पढ़ाना चालू करा, ठीक है। तो फिर उसके बाद जो है इस तरीके से इनकी जो है लाइफ स्पेंड हुई है, ये इनके बारे में बताया हुआ है। देखो आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है ना, वो आपको क्या याद रखना है, ये चीज़ याद रखनी है आपको, ठीक है। लास्ट में क्या लिखा हुआ है देखिए, in eighteen zero eight he presented his atomic theory. अब ये चीज़ आपको याद रखनी है कि इन्होंने जो है 1808 में, 1808 में इन्होंने अपनी एटॉमिक थ्योरी दी थी, which was a turning point in study of matter, ठीक है, जो कि मैटर की स्टडी में एक बहुत ही अच्छा जो है टर्निंग पॉइंट था, ठीक है, ये आपको याद रखना है कि कौन से ईयर में थी, 1808 में। अब देखो, अब ये जो थ्योरी है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछी जाती है। आपसे क्या पूछेगा कि डाल्टन्स की एटॉमिक थ्योरी, डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी आपको बतानी है। तो आप क्या बताएंगे, according to Dalton's atomic theory all matter, जितने भी मैटर होते हैं ना, चाहे वो एलिमेंट है, चाहे वो कंपाउंड है, चाहे वो कुछ भी चीज़ है, ठीक है, चाहे वो मिक्सचर है, ठीक है, वो सभी क्या होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बने होते हैं। और वो सबसे छोटा पार्टिकल जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एटम बोलते हैं, ठीक है। अब उन्होंने क्या बताया था कि all matter is made of very tiny particle, जितने भी मैटर होते हैं वो आपके बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बने होते हैं। Atoms are individual particles, atoms क्या होते हैं, इंडिविजुअल मीन्स आप उनको जो है एक फर्दर जो है उसको ब्रेक नहीं कर सकते हो, वो छोटे से छोटा पार्टिकल है, which can not be created और डिस्ट्रॉय इन केमिकल रिएक्शन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, atom of a given element are identical in mass, ठीक है, मास में क्या होते हैं आइडेंटिकल, और केमिकल प्रॉपर्टीज भी क्या होती है उनकी आइडेंटिकल। अभी हमने देखा था ना कांस्टेंट प्रोपोर्शन, तो बस वही चीज़ है। नेक्स्ट देखिए, atom of different element have different masses and chemical properties. जितने भी आपके एटम्स होते हैं ना अलग अलग एलिमेंट के, उनका मास भी क्या होता है डिफरेंट होता है, उनकी प्रॉपर्टीज़ भी क्या होती है डिफरेंट होती है। जैसे अभी हमने देखा था एक आपका एच टू ओ है और एक आपका एन एच थ्री है, ठीक है। तो एच टू ओ में भी प्रोपोर्शन क्या था, मास का अलग अलग था, वन रेशो एट था। ऐसे ही एन एच थ्री में भी हमारा क्या था, फोर्टीन रेशो थ्री था। तो हमारा मास का रेशो जो होता है ना और केमिकल प्रॉपर्टीज़ वो क्या होती हैं, सबकी अलग अलग होती हैं यदि आपके पास अलग अलग एलिमेंट्स हैं तो, ठीक है। Atom combine in the ratio of small whole numbers to form compounds. Atom जो होते हैं वो स्मॉल होल नंबर्स में क्या होते हैं आपके कंबाइन होते हैं, ठीक है, किस लिए, जिससे कि आपका कंपाउंड बन सके। देखिए होल नंबर ये ना, ये one ratio eight, fourteen ratio seven, मतलब जीरो से सारे बड़े ही हैं, ठीक है, जीरो से लेके आगे तक के सारे आपके क्या है होल नंबर्स की फॉर्म में है। और फिर आगे क्या बोल रहा है, the relative number and kinds of atom are constant in a given compound, ठीक है। जो रिलेटिव नंबर होता है और जो भी आपके एटम्स होते हैं, ठीक है, उनका जो टाइप होता है ना वो जितने भी तरह के हैं वो क्या होगा आपका कांस्टेंट होगा किसी भी एक कंपाउंड के अंदर, क्योंकि कंपाउंड क्या होता है आपका बहुत सारे एलिमेंट से मिलकर बना होता है। तो देखो फाइनली जो है एटम की डेफिनेशन आ गई हमारे पास कि एटम क्या होता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा मैसन होता है ना, मैसन होते हैं, ठीक है, ये मतलब कि जो आपकी बिल्डिंग को फॉर्म करते हैं ना, बिल्डिंग बनाते हैं, तो वो भी क्या करते हैं आपका ईंटों से मिलके बनाते हैं। सबसे पहले दीवार बनाते हैं, फिर उसके बाद रूम्स बनाते हैं, फिर उसके बाद बिल्डिंग बनती है। तो बस उसी से आपको जो है एटम बताया हुआ है, ठीक है। तो एटम क्या होता है, atom is the smallest particle of an matter which can not be divisible, ठीक है, जिसको हम जो है डिविजिबल मीन्स डिवाइड उसको नहीं कर सकते। देखिए ये बताया हुआ है एटम का साइज। आपको ना मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या रखना है कि एटम जो होते हैं बहुत ही छोटे होते हैं, ठीक है। यदि आप इसको किसी चीज़ से कंपेयर करना चाहो ना बहुत सबसे छोटी चीज़ से, तो उससे भी क्या होंगे, बहुत ही छोटे होंगे, ठीक है। तो आपको जो है ना एग्जाम के अंदर क्या पूछा जाता है, एटम की रेडियस पूछी जाती है, ठीक है। एटम का साइज पूछ लेगा, रेडियस पूछ लेगा, रेडियस बोल लीजिए साइज बोल लीजिए, दोनों क्या है सिमिलर वर्ड है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो एटम की रेडियस होती है ना वो नैनोमीटर में मेजर की जाती है, ठीक है। नैनोमीटर में क्या करते हैं हम, मेजर करते हैं। <clears throat> तो आपको क्या याद रखना है कि one nanometre is equal to ten is to power minus nine metre, clear. ये, ये आप हमारी क्या है एटम, एटम की रेडियस है। तो आपको एटम की रेडियस क्या याद रखनी है, एटम की रेडियस होती है ten is to power minus nine मीटर और वन नैनोमीटर। क्लियर। अब देखिए ये आपको कुछ साइजेस बताए हुए हैं, साइजेस आपको याद रखने हैं, ठीक है। रेडियस बताई हुई है मीन्स, ठीक है, जैसे हाइड्रोजन का एटम होता है ना, पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन फर्स्ट नंबर पे आता है ना, तो हाइड्रोजन की जो रेडियस होती है वो कितनी होती है, ten to power minus ten होती है। ऐसे ही वाटर के आपके मॉलिक्यूल की रेडियस याद रखनी है, ten to power minus nine होती है। ये एटम की रेडियस के ही क्या है, बराबर है, है ना। तो ये आपकी कुछ रेडियस है, जैसे एप्पल हो गया, एप्पल की रेडियस बताई हुई है, ठीक है, साइज बताया हुआ है ten to power minus one metre होता है। क्लियर। तो ये आगे देखिए, आगे क्या बताया हुआ है आपको। अब देखिए एक बार डायग्राम देख लीजिए, an image of the surface of silicon, ठीक है, ये सिलिकॉन की सरफेस की इमेज है, ठीक है। ये भी क्या है, बहुत सारे छोटे छोटे एटम से मिलकर के क्या बन गया, एक कंपाउंड बना लिया इसने, है ना, एक आपका एलिमेंट बना लिया इसने। अब देखो क्या बोल रहा है ये, we might think that if atom are so insignificant in size why should we care about them, ठीक है। यदि हम, हम सभी को पता है कि ये जो एटम है ना वो बहुत ही छोटा है साइज में, इसका, इसको हम देख भी नहीं पाते हैं, इसके बारे में हमको पता भी नहीं लगता, ठीक है। Why should we care about them, तो हम इसके बारे में जो है क्यों, अ, सीखना पसंद करेंगे, क्यों इन चीज़ों के बारे में देखना पसंद करेंगे। This is because our, our entire world is made up of atom, क्योंकि हमारा जो एंटायर वर्ल्ड है ना, कंप्लीट वर्ल्ड आपका एटम से ही मिलके बना हुआ है। We, we may no, we may not be able to see them, ठीक है, हम इनको जो है देख नहीं सकते हैं। Modern techniques we can now produce magnifying images of surface of element showing atom, ठीक है। हम क्या करते हैं, एटम्स को देखने के लिए हम क्या करते हैं, उनकी मैग्नीफाई इमेजेस देखते हैं, ठीक है। मतलब एटम्स को जो है मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू, ठीक है, ऐसी कुछ, अ, आपके एपरेटस आते हैं, इक्विपमेंट्स आते हैं, उनके थ्रू हम क्या करते हैं, इनकी स्टडी करते हैं। अब आगे देखिए क्या बोल रहा है, uh, what are the modern day symbol of atom, ठीक है। अब देखिए, uh, एटम का जो है इस टाइम पे हम कैसे सिंबल्स यूज़ लेते हैं, जैसे आपका नेम है, ठीक है, आ, ठीक है, आपको जो है आपके पर्टिकुलर नेम से बुलाया जाता है। ऐसे ही एटम्स के भी क्या होते हैं, नेम्स होते हैं और उनके कुछ पर्टिकुलर सिंबल्स होते हैं, ठीक है। तो हम उनको कैसे डिनोट करते हैं, तो डॉल्टन जो साइंटिस्ट थे ना, जॉन डॉल्टन, जिन्होंने एटॉमिक थ्योरी दी थी, तो उन्होंने ही बताया था, वही फर्स्ट साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या किया था, इन एटम्स का, इन एलिमेंट्स का सिंबल दिया था और उनके बारे में बताया था, ठीक है। तो देखो हमको बताया हुआ है बर्जिलियस सजेस्टेड, उसके बाद क्या हुआ, बर्जिलियस हमारे साइंटिस्ट आए थे, Berzelius suggested that the symbols of element be made from one और two letter of the name of the element, ठीक है। बर्जिलियस जो थे, देखो जो आपके डॉल्टन थे ना, Dalton was the first scientist to use the symbols. उन्होंने क्या किया था, सिंबल्स को यूज़ लिया था एलिमेंट्स के लिए, ठीक है, सिंबल्स को यूज़ लिया। और फिर उसके बाद जो बर्जिलियस थे ना, उन्होंने बताया कि भाई कौन से एलिमेंट के लिए हम कैसा सिंबल बताएंगे, क्लियर। तो Berzelius suggested that the symbol of element be made from one और two letters of the name of element. जैसे एलिमेंट का नेम सपोज कीजिए हाइड्रोजन है, तो हम उसको किससे दिखा देंगे, एच से दिखा देंगे, कार्बन है तो किससे दिखा देंगे, सी से दिखा देंगे, ठीक है। तो ये आपको जो है ना सिंबल्स बताए हुए हैं, ये सबके सिंबल्स हैं, आपको जो क्या करने हैं ये याद रखने हैं, है ना। तो ये क्या बोल रहा है, symbols of some element as proposed by Dalton. Sir कुछ सिंबल हैं एलिमेंट के, सिंबल का मतलब आप समझ रहे हैं ना, उसको किस, कैसे आप दिखाओगे, किस, किस तरीके से आप उसको शो करोगे, ठीक है। तो देखो ये फॉस्फोरस का सिंबल है, इसको हम इस तरीके से दिखाते हैं। हाइड्रोजन का एक एटम है इस तरीके से, तो बहुत सारे एटम्स को दिखाने के लिए इस तरीके से दिखा देंगे, है ना। तो ये आपको कुछ सिंबल्स बताए हुए हैं किस तरीके से आप इनको डिनोट करते हैं, शो करते हैं। और जो बर्जिलियस थे, फिर उन्होंने क्या बताया, उन्होंने जो है उनके नेम्स बताया कि भाई उनको शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो अब देखो क्या बोल रहा है ये, जैसे कुछ जो कुछ जो एलिमेंट्स थे ना <clears throat> उनका नाम कैसे रखा गया, in the beginning the name of element were derive from the name of the place where they were found for the first time, ठीक है। तो उनकी जगह के नाम से रख दिया गया, भाई जिस जगह पर वो मिले उसी जगह से उनका नाम रख दिया। जैसे साइप्रस जगह पे है, साइप्रस जगह से आपका नाम पड़ गया कॉपर, ठीक है, साइप्रस जगह पे मिला था। Some names were taken from specific colours, कुछ के नाम जो है कलर के नेम पे रखे गए, जैसे गोल्ड नाम रखा गया येलो के कलर के नेम पे, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, अब इस टाइम पे कैसे रखे जाते हैं नेम्स, आई यू पी एस सी रखती है, ठीक है। आई यू पी एस सी क्या है आपकी, आई यू पी एस सी एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। अब उसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये आपका एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, आई यू पी एस सी का फुल फॉर्म क्या होता है, international union of pure and applied chemistry, ठीक है। ये आपकी क्या है, ये आपकी एक इंटरनेशनल साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्या करती है, अप्रूव करती है किनको, एलिमेंट्स को, उनके सिंबल्स को और उनकी यूनिट्स को, ठीक है। तो बहुत सारे सिंबल्स क्या होते हैं, आर द फर्स्ट और two letter of the elements name in English, ठीक है। यदि हम एलिमेंट्स के नेम दिखाते हैं तो या तो फर्स्ट लेटर से दिखा देते हैं या फर्स्ट टू लेटर से दिखा देते हैं। तो हमको ध्यान क्या रखना है कि फर्स्ट लेटर से दिखाएंगे तो हम केवल फर्स्ट लेटर को कैपिटल लिख देंगे, लेकिन यदि फर्स्ट टू लेटर से दिखा रहे हो तो पहला लेटर कैपिटल और दूसरा लेटर क्या लिखोगे, स्मॉल लिखोगे। फॉर एग्जाम्पल एल्युमिनियम, तो आप ए को तो कैपिटल लिखेंगे और एल को क्या लिखेंगे, स्मॉल लिखेंगे। जैसे आपको दिखाया हुआ है हाइड्रोजन को किससे दिखाएंगे, एच से। ऐसे ही एल्युमिनियम को आप कैसे दिखाएंगे, ए एल से, नॉट इस, इस तरीके से। इसमें तो दोनों कैपिटल हो गए ना। ऐसे ही आपको कोबाल्ट दिखाया हुआ है तो आप उसको दिखाएंगे सी स्मॉल ओ से, क्लियर। ऐसे ही कुछ एलिमेंट आपके क्या होते हैं, कुछ एलिमेंट्स के सिंबल आप दिखाते हो, जैसे क्लोरीन है, ठीक है, तो आप उसको कैसे दिखा देते हो, सी एल से दिखा देते हो। Symbols of some element are formed from the first letter of name and a letter appearing later in the name, ठीक है। जैसे जिंक है, ठीक है, तो आपका जो बाद में नेम आएगा उसमें उससे आप दिखा देंगे, क्लियर। अब देखिए कुछ नेम जो हैं वो आपके कैसे रखे गए, कुछ आपके नेम जो है लैटिन, जर्मन और ग्रीक लैंग्वेज के ऊपर रखे गए। फॉर एग्जांपल आपसे पूछा जाता है ना कि सोडियम जो होता है, सोडियम का सिंबल एन क्यों होता है, क्योंकि उसका जो लैटिन नेम है ना वो नेट्रियम है। क्या होता है, नेट्रियम, इसलिए हमने उसका नाम क्या रख दिया, एन ए रख दिया। ऐसे ही पोटेशियम का क्या होता है, केलियम होता है, इसलिए हम पोटेशियम को क्या बोलते हैं, के बोलते हैं। ऐसे ही आपका जो आयरन होता है उसका नाम क्या होता है, फेरम होता है, तो फेरम को आप क्या लिख देते हो, एफ ई लिख देते हो, ठीक, ठीक है। तो ये आपके जो है कुछ सिंबल्स दिखाए हुए हैं, ये सारे सिंबल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। आपके हायर क्लासेस में टेंथ क्लास, इलेवन, ट्वेल्थ जो भी साइंस फील्ड लेंगे तो उनके लिए सारी चीज़ें आगे जाके बहुत काम आने वाली हैं, ठीक है। तो आप जो है अभी से इनको, इनके सिंबल्स को जो है याद कर लीजिए। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अब जो है नेक्स्ट पार्ट जो है हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Okay, thank you so much, bye bye, take care. फिर मिलेंगे हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में।